हेलो गाइज, मैं हूं रवि, स्वागत है आपका अपना YouTube channel science Guru Ravi में। गाइज, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रजनन तंत्र के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। गाइज, इस वीडियो में लिए हुए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड है। आप कोई सी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। गाइज, वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि मैं प्रत्येक क्वेश्चन को रिविजन करके आपको बताने वाला हूं। प्लीज एंड तक जरूर बने रहना। गाइज, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैंने नर प्रजनन तंत्र, मादा प्रजनन तंत्र और दोस्तों मासिक धर्म चक्र पर वीडियो बना रखी है। और दोस्तों प्रजनन तंत्र की आज ये अंतिम क्लास होने वाली है। प्लीज अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखी है तो वीडियो को जाके देख लीजिए। अब चलते हैं क्वेश्चन सेशन की ओर। गाइज, क्वेश्चन नंबर वन है, निम्न में से एक गुणित कोशिका है। ऑप्शन नंबर ए शुक्राणु, ऑप्शन नंबर बी अंडाणु, ऑप्शन नंबर सी युग्मनज, ऑप्शन नंबर डी ए व बी। तो गाइज आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी ए व बी। दोस्तों एक गुणित कोशिका किसे कहा जाता है? शुक्राणु को भी कहा जाता है और अंडाणु को भी कहा जाता है। आपको पता है शुक्राणु का जो निर्माण होता है गाइज वो नर में होता है और नर में कहाँ पे होता है? वृषण में होता है। जबकि अंडाणु का जो निर्माण होता है गाइज वो मादा में होता है और दोस्तों कहाँ पे होता है? ये होता है अंडाशय में होता है। दोस्तों एक गुणित कोशिका क्यों कहा जाता है? दोस्तों मैं आपको बता दूं, इन दोनों में तेईस गुणसूत्र होते हैं। कितने गुणसूत्र होते हैं? तेईस गुणसूत्र होते हैं। कितने गुणसूत्र होते हैं गाइज? तेईस गुणसूत्र होते हैं शुक्राणु और अंडाणु में। इसलिए दोस्तों इसे एक गुणित कोशिका भी कहा जाता है। और इसके अलावा बात की जाए दोस्तों, अगर आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे कि n गुणित वाली, अगर दोस्तों आपसे एग्जामिनर पूछे कि n गुणसूत्र वाली कोशिका किसे कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है शुक्राणु और अंडाणु को n गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। n गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। n गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। एक बार मैं फिर रिवीजन करवा देता हूं दोस्तों। एक गुणित कोशिका होती है, उसी ही कोशिका को n गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। शुक्राणु और अंडाणु दोस्तों दोनों में तेईस तेईस गुणसूत्र होते हैं। शुक्राणु का निर्माण नर में होता है, अंडाणु का निर्माण मादा में होता है। जब दोस्तों ये दोनों शुक्राणु और अंडाणु दोनों के बीच में निषेचन की क्रिया होगी, दोनों के बीच में दोस्तों निषेचन की प्रक्रिया होगी, तो दोस्तों किसका निर्माण होगा? युग्मनज व जायगोट का निर्माण होगा। मैंने अभी आपको बताया कि शुक्राणु में तेईस गुणसूत्र होते हैं, जबकि अंडाणु में भी तेईस गुणसूत्र होते हैं। और दोस्तों तेईस और तेईस दोनों गुणसूत्र आपस में मिलेंगे तो दोस्तों छियालीस गुणसूत्र का निर्माण होगा। गाइज छियालीस गुणसूत्र का निर्माण होगा और छियालीस गुणसूत्र किसके बन गए दोस्तों? युग्मनज के बन गए। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि जो युग्मनज होता है वह द्विगुणित कोशिका है। कौन सी कोशिका है गाइज? द्विगुणित कोशिका है। टू एन गुणसूत्र वाली कोशिका भी कह सकते हैं हम।
दोस्तों मैं आपको एक बात और बता देता हूं, हमारे शरीर में शुक्राणु और अंडाणु को छोड़कर जितने भी कोशिका होती है सभी द्विगुणित कोशिका होती है। और एग्जामिनर जो क्वेश्चन पूछता है दोस्तों वो एक गुणित कोशिका से पूछता है कि निम्न में से एक गुणित कोशिका कौन सी है, तो शुक्राणु और अंडाणु है। और दोस्तों दोनों में ही तेईस तेईस गुणसूत्र पाए जाते हैं। जब दोस्तों शुक्राणु और अंडाणु के बीच में निषेचन की प्रक्रिया होगी तब दोस्तों युग्मनज में जाइगोट का निर्माण होता है और दोस्तों इसमें छियालीस गुणसूत्र बन जाते हैं दोस्तों। और इसलिए दोस्तों युग्मनज को क्या कहा जाता है, द्विगुणित कोशिका कहा जाता है, टू एन गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं एक बार और फिर आपका रिवीजन करवा देता हूं। दोस्तों निम्न में से एक गुणित कोशिका है तो शुक्राणु है, अंडाणु एक गुणित कोशिका है। क्यों है दोस्तों? क्योंकि इसमें तेईस तेईस गुणसूत्र पाए जाते हैं, इसलिए दोस्तों इन्हें एक गुणित कोशिका या फिर एन गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। जबकि दोस्तों द्विगुणित कोशिका है, शरीर की शुक्राणु और अंडाणु को छोड़कर सभी कोशिकाएं द्विगुणित कोशिका है क्योंकि उनमें छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैंने ऑप्शन में सी रखा हुआ है युग्मनज, इसमें दोस्तों छियालीस गुणसूत्र होते हैं और दोस्तों इसे कहा जाता है द्विगुणित कोशिका या टू एन गुणसूत्र वाली कोशिका कहा जाता है। आशा करता हूं आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की ओर। गाइज अगला क्वेश्चन है, निम्न में से हेप्लाइड कोशिका को चुनिए। ऑप्शन नंबर ए शुक्राणु, ऑप्शन नंबर बी अंडाणु, ऑप्शन नंबर सी युग्मनज, ऑप्शन नंबर डी उप ए व बी। तो गाइज मैं आपको बता दूं आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए व बी। अब बात आती है दोस्तों कि ए व बी कहने का मतलब हेप्लाइड कोशिका है वो शुक्राणु भी है और अंडाणु भी है। बात आती है कि क्यों है, क्योंकि दोस्तों मानव शरीर में दो प्रकार की कोशिका पाई जाती है। नंबर एक पर आती है हेप्लाइड कोशिका जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। नंबर दो पर आती है दोस्तों डेप्लाइड कोशिका। कौन सी? डेप्लाइड, डेप्लाइड कोशिका, डेप्लाइड कोशिका। दोस्तों मानव शरीर में दो प्रकार की कोशिकाएं होती है, एक होती है हेप्लाइड कोशिका और एक होती है डेप्लाइड कोशिका। दोस्तों जिसमें गुणसूत्र की संख्या तेईस होती है, जिसमें गुणसूत्र की संख्या तेईस होती है उन कोशिकाओं को कहा जाता है हेप्लाइड कोशिका। और दोस्तों जिसमें गुणसूत्र की संख्या छियालीस होती है दोस्तों उन कोशिकाओं को कहा जाता है डिप्लाइड कोशिका। मैं पिछले क्वेश्चन में भी आपको अच्छे से बता चुका, तेईस गुणसूत्र वाली कोशिकाओं को क्या कहा जाता है, एक गुणित कोशिका या एन गुणसूत्र वाली कोशिका कहा जाता है। जबकि छियालीस गुणसूत्र वाली कोशिकाओं को क्या कहा जाता है, द्विगुणित कोशिका या टू एन गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। तो दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं एक बार और रिवीजन करवा देता हूं। दोस्तों मानव शरीर में दो प्रकार की कोशिकाएं होती है, एक होती है हेप्लाइड कोशिका और एक होती है डेप्लाइड कोशिका।
हेप्लाइड कोशिका क्या होती है गाइज? जिसमें 23 गुणसूत्र होते हैं, जो कि शुक्राणु और अंडाणु होते हैं। शुक्राणु और अंडाणु में 23 23 गुणसूत्र पाए जाते हैं। इन कोशिकाओं को n गुणसूत्र वाली कोशिका या एक गुणित कोशिका भी कहा जाता है। जबकि डेप्लाइड जो कोशिका होती है इसमें 46 गुणसूत्र वाली कोशिका होती है, 46 गुणसूत्र होते हैं इन कोशिकाओं में, और इन्हें कहा जाता है दोस्तों द्विगुणित कोशिका या 2n गुणसूत्र वाली कोशिका भी कहा जाता है। तो दोस्तों आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए व बी, और इन कोशिकाओं को क्या कहा जाता है दोस्तों? हेप्लाइड कोशिका कहा जाता है। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की ओर। गाइज अगला क्वेश्चन है, स्तनधारी होते हैं। Option number A viviparous, option number B oviparous, option number C दोनों, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो गाइज आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए विविपोरस। दोस्तों विविपोरस को हिंदी में कहा जाता है जरायुज। क्या कहा जाता है? जरायुज कहा जाता है। जबकि एविपोरस को हिंदी में कहा जाता है दोस्तों अंडायुज। क्या कहा जाता है? अंडायुज। दोस्तों वह प्राणी जो डायरेक्ट बच्चे को जन्म देते हैं, जो डायरेक्ट बच्चे को जन्म देते हैं उन्हें कहा जाता है विविपोरस। दोस्तों वह प्राणी जो जन्म के समय अंडे को जन्म देते हैं, जो जन्म के समय अंडे को जन्म देते हैं उन्हें कहा जाता है अंडायुज। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि स्तनधारी है, तो स्तनधारी आपको पता है बच्चे को जन्म देते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें विविपोरस या जरायुज कहा जाता है। और आपने देखा होगा दोस्तों जो पक्षी होते हैं, जो पक्षी होते हैं और जो सरीसृप होते हैं दोस्तों दोनों ही क्या करते हैं? अंडे को जन्म देते हैं, इसलिए इन्हें अंडायुज कहा जाता है। दोस्तों मैं आपका फिर रिवीजन करवा देता हूं, जो डायरेक्ट बच्चे को जन्म देते हैं उन्हें कहा जाता है जरायुज या विविपोरस। दोस्तों जो अंडे को जन्म देते हैं उन्हें कहा जाता है एविपोरस या अंडायुज। और दोस्तों अंडायुज के उदाहरण कौन कौन से हैं? तो पक्षी व सरीसृप हैं। जबकि दोस्तों जो डायरेक्ट बच्चे को जन्म देते हैं जरायुज, उसके उदाहरण क्या है? तो जितने भी हमारे स्तनधारी है, गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा, मानव, सभी दोस्तों जरायुज कहलाते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की ओर। गाइज अगला क्वेश्चन है, 1000 शुक्राणु कोशिका बनाने के लिए मुझे कितनी शुक्राणु कोशिकाओं की आवश्यकता होगी? गाइज आपको अच्छे से क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा, एक बार मैं फिर बता देता हूं, फिर इसके ऑप्शन बताता हूं और फिर आपको आंसर देना है। गाइज अगर इनमें से आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। 1000 शुक्राणु कोशिका बनाने के लिए मुझे कितनी शुक्राणु कोशिकाओं की आवश्यकता होगी? Option number A 500, option number B 250, option number C 100, option number D कोई नहीं। तो गाइज आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी ढाई सौ। होता क्या है दोस्तों, एक शुक्राणु जो कोशिका होती है, एक शुक्राणु जो कोशिका होती है, एक शुक्राणु कोशिका से दोस्तों चार शुक्राणु कोशिकाओं का निर्माण होता है। चार शुक्राणु कोशिकाओं का निर्माण होता है, चार शुक्राणु कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा एक हजार शुक्राणु कोशिका बनाने के लिए मुझे कितने शुक्राणु कोशिकाओं की आवश्यकता होती है, ढाई सौ शुक्राणु कोशिकाओं की आवश्यकता होती है। क्योंकि दोस्तों एक शुक्राणु कोशिका से चार शुक्राणु कोशिकाओं का निर्माण होता है। बात आपके अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की ओर। गाइज अगला क्वेश्चन है, निम्न में से गर्भाशय की दीवार किन परतों से मिलकर बनी होती है? Option number A endometrium, option number B mesometrium, option number C perimetrium, option number D कोई नहीं। दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन में थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ पर आएगी उपरोक्त सभी। क्या आएगा दोस्तों? उपरोक्त सभी आएगा। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा गाइज? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। क्योंकि दोस्तों जो गर्भाशय की जो दीवार होती है वो तीन परतों से मिलकर के बनी होती है। नंबर एक परत है दोस्तों एंडोमेट्रियम, नंबर दो पर है मीजोमेट्रियम और नंबर तीन पर है पेरीमेट्रियम। दोस्तों एंडोमेट्रियम की बात की जाए तो जो एंडोमेट्रियम वाली परत होती है ये सबसे अंदर वाली परत होती है, जबकि दोस्तों मीजोमेट्रियम वाली जो परत होती है ये मध्य वाली परत होती है, जबकि दोस्तों सबसे बाहरी जो परत होती है गर्भाशय की उसे पेरीमेट्रियम कहा जाता है। तो मैं कह सकता हूं कि सबसे बाहरी जो परत होती है उसका क्या नाम है, पेरीमेट्रियम है। मैं एक बार आपका फिर रिवीजन करवा देता हूं। गर्भाशय की दीवार तीन परतों से मिलकर के बनी होती है। सबसे अंदर वाली जो परत होती है उसे एंडोमेट्रियम कहा जाता है, सबसे मध्य वाली जो परत होती है उसे मीजोमेट्रियम कहा जाता है, सबसे बाहरी जो परत होती है उसे पेरीमेट्रियम कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की ओर। गाइज अगला क्वेश्चन है, मानव होता है। ऑप्शन नंबर ए एक लैंगिक, ऑप्शन नंबर बी लैंगिक द्विरूपी, ऑप्शन नंबर सी दोनों, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो गाइज आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी दोनों, क्योंकि दोस्तों जो मानव होता है वो एक लैंगिक होता है और लैंगिक द्विरूपी भी होता है। एक लैंगिक का मतलब क्या है और लैंगिक द्विरूपी का मतलब क्या है, दोनों ही जान लीजिए। एक लैंगिक रूपी का मतलब होता है दोस्तों या तो वह नर होगा या फिर दोस्तों वह मादा होगा। इस नर व मादा का मतलब क्या है दोस्तों, नर में होगा वो नर जनन भाग होगा, नर में नर जनन भाग होगा, जबकि दोस्तों मादा होती है, इस मादा में मादा जनन भाग होगा। क्या होगा गाइज? मादा जनन भाग होगा।
तो दोस्तों मैं एक बार फिर रिवीजन करवा देता हूं आपका। एक लैंगिक का मतलब होता है या तो वह नर होगा या फिर दोस्तों वह मादा होगी। दोस्तों नर का मतलब होता है नर में नर जनन भाग होगा और मादा में मादा जनन भाग होगा। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि नर में मादा जनन भाग नहीं हो सकता और मादा में नर जनन भाग नहीं हो सकता, या तो वह नर होगा या फिर मादा होगी। अब बात कर लेता हूं दोस्तों लैंगिक द्विरूपी का मतलब क्या होता है। लैंगिक द्विरूपी का मतलब होता है दोस्तों कि नर में तो नर के लक्षण रहेंगे, नर में तो नर के लक्षण रहेंगे और मादा में मादा के लक्षण रहेंगे। दोस्तों मादा में नर के लक्षण नहीं हो सकते और दोस्तों नर में मादा के लक्षण नहीं हो सकते। तो दोस्तों ये था हमारा क्वेश्चन। इसलिए कहते हैं कि मानव जो होता है वो एक लैंगिक भी होता है और लैंगिक द्विरूपी भी होता है। ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की ओर। गाइज अगला क्वेश्चन है प्रोस्टियेसिस के लक्षण है। ऑप्शन नंबर ए प्रोस्टेट ग्रंथि में सूजन आ जाता है। ऑप्शन नंबर बी सिट्रिक अम्ल पूर्ण रूप से नहीं बनता है। ऑप्शन नंबर सी शुक्राणु मोटाई नहीं ले पाते हैं। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो गाइज आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं प्रोस्टियेसिस एक प्रकार की बीमारी है और इस बीमारी में क्या होता है दोस्तों, जो नर होता है, जो नर होता है वो बांझ होता है। और दोस्तों वो बांझ किस तरीके से होता है तो वो देख लीजिए। इसमें होता क्या है गाइज, जो प्रोस्टेट ग्रंथि होती है ये नर प्रजनन ग्रंथि है। दोस्तों जो प्रोस्टेट ग्रंथि है ये क्या है, ये एक प्रकार की नर प्रजनन ग्रंथि है। और इस प्रोस्टेट ग्रंथि से दोस्तों किसका निर्माण होता है, सिट्रिक अम्ल का निर्माण होता है। और दोस्तों ये सिट्रिक अम्ल क्या होता है, इस प्रोस्टेसिस बीमारी में सिट्रिक अम्ल पूर्ण रूप से नहीं बन पाता। और दोस्तों ये सिट्रिक अम्ल क्या करता है, ये हमारे जो शुक्राणु होते हैं, ये जो शुक्राणु होते हैं उन शुक्राणुओं को गति व दिशा प्रदान करने का कार्य करता है। जब दोस्तों सिट्रिक अम्ल पूर्ण रूप से नहीं बनेगा दोस्तों तो होता क्या है, जो ये शुक्राणु होते हैं ये मोटाई नहीं ले पाते हैं, ये शुक्राणु मोटाई नहीं ले पाते हैं। अगर शुक्राणु मोटाई नहीं ले पाएंगे तो अंडाणु को निषेचित नहीं कर पाएंगे और दोस्तों अंडाणु निषेचन नहीं होगा तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि वो बच्चा बच्ची पैदा नहीं कर सकेगा। तो अगर दोस्तों ऐसा कोई इंसान जो बच्चा बच्ची पैदा नहीं कर सकता उसे बांझ कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है दोस्तों, बांझ कहा जाता है। तो दोस्तों मैं कह सकता हूं कि मेरा जो राइट आंसर होगा वो उपरोक्त सभी होगा, क्योंकि जो प्रोस्टेसिस जो बीमारी है इसके सारे के सारे ही लक्षण है। इसमें प्रोस्टेट ग्रंथि में सूजन भी आ जाता है, सिट्रिक अम्ल पूर्ण रूप से नहीं बनता है और शुक्राणु मोटाई नहीं ले पाता है, इस कारण वह अंडाणु को निषेचन नहीं कर पाता है। और जब निषेचित नहीं होगा दोस्तों अंडाणु तो दोस्तों होगा क्या, वह बच्चा बच्ची पैदा नहीं कर सकेगा। और दोस्तों पैदा नहीं कर सकेगा तो हम कह सकते हैं कि जो नर है वो नर क्या है, बांझ है। तो दोस्तों आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की ओर।
गाइज आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, एक जैसे जुड़वा बच्चे होते हैं, आइडेंटिकल twins में, नॉन आइडेंटिकल twins में, दोनों में कोई नहीं। तो गाइज मैं बता दूं आपका राइट आंसर होगा option number A, identical twins. दोस्तों इस आइडेंटिकल twins में क्या होता है, जो बच्चे होते हैं वो एक जैसे होते हैं। इसमें क्या होता है, एक शुक्राणु के द्वारा, जो एक शुक्राणु होता है, इस शुक्राणु के द्वारा एक अंडाणु को निषेचित कर दिया जाता है, एक अंडाणु को निषेचित कर दिया जाता है। तो एक शुक्राणु और एक अंडाणु बनेगा तो दोस्तों एक युग्मनज में जाइगोट का निर्माण होगा, भाई एक जाइगोट का निर्माण होगा। दोस्तों होता क्या है इसमें, जो अंडाणु बना है, जो अंडाणु को निषेचित किया है दोस्तों, वो दो भागों में बट जाता है, वो दो भागों में बट जाता है कुछ इस तरीके से। और दोस्तों एक बच्चा यहाँ होता है और एक बच्चा इस तरफ होता है, एक बच्चा ऊपर की तरफ होता है, एक बच्चा नीचे की तरफ होता है। तो दोस्तों इनके जो बच्चा पैदा होगा वो दोस्तों बच्चे तो दो पैदा होंगे, लेकिन दोस्तों वो शक्ल में बिल्कुल सेम होंगे, वो एक जैसे होंगे, उनका शरीर जो बॉडी होगी दोस्तों वो एक जैसी होगी, केवल दोस्तों उनका ब्लड ग्रुप भी सेम होगा। और दोस्तों मैं बता दूं आपको उनका व्यवहार अलग हो सकता है और दोस्तों उनका फिंगरप्रिंट हो सकता है वो भी अलग हो सकता है। तो आपको ध्यान रखना है जो आइडेंटिकल twins होता है उसमें क्या होता है, एक शुक्राणु एक अंडाणु को निषेचित करता है और जो युग्मनज में जाइगोट बनता है दोस्तों उसमें दो बच्चे हो जाते हैं, क्योंकि वो जो अंडाणु होता है वो अपने आप को डिवाइड करके उसमें दो बच्चे बनते हैं और दोनों होंगे दोस्तों वो या तो लड़के होंगे दोनों या फिर दोस्तों दोनों दोनों ही लड़कियां होगी। दोनों ऐसा नहीं हो सकता कि एक लड़का है और एक लड़की है। सौ में से निन्यानवे प्रतिशत जो केस आते हैं दोस्तों वो या तो लड़के होंगे दोनों या फिर दोनों लड़के होंगे। और दोस्तों रही दूसरी बात, को उनकी जो चेहरा होगा, जो शक्ल होगी, जो हाइट होगी, जो होगा दोस्तों वो सभी सेम रहेंगे। कहने का मतलब एक को छुपा लो और एक को निकाल लो, दोनों में आप अंतर नहीं बता सकते। दोस्तों उनके जो फिंगरप्रिंट होते हैं वो अलग होते हैं और उनका व्यवहार होता है वो अलग होता है, नहीं तो दोस्तों ब्लड ग्रुप उनका समान होता है, दिखने में एक जैसे होते हैं। तो ऐसे जो बच्चा पैदा हुआ है दोस्तों, ऐसे जुड़वा जो बच्चे होते हैं उन बच्चे को कहा जाता है आइडेंटिकल twins. दोस्तों ऑप्शन नंबर बी की बात कर लेता हूं, नॉन आइडेंटिकल twins. दोस्तों इसमें क्या होता है, एक लड़का और एक लड़की होती है, एक लड़का और एक लड़की होती है। इसमें दोस्तों ऐसा नहीं होता कि दोनों लड़के हो गए दोनों लड़की हो गए। दोस्तों ये जो जुड़वा बच्चे होते हैं इनमें क्या होता है, एक शुक्राणु एक अंडाणु को निषेचित करता है, एक शुक्राणु एक अंडाणु को निषेचित करता है। और दोस्तों इसमें क्या होता है, एक शुक्राणु एक अंडाणु को निषेचन करने के बाद में उनसे बच्चा एक ही बच्चा बनता है। लेकिन इसमें क्या होता है, एक और, और शुक्राणु एक अलग अंडाणु को निषेचित और करे निषेचित और करेगा। जब दोस्तों दो शुक्राणु दो अलग अलग अंडाणुओं को निषेचित करेगा तो उनसे जो बच्चा पैदा होगा दोस्तों वो दोस्तों अलग अलग होंगे, उनका चेहरा भी अलग होगा, उनकी जो गर्भनाल होती है जिसके द्वारा दोस्तों प्लेसेंटा होती है जिसके द्वारा माँ अपने बच्चे को भोजन देती है वो भी अलग अलग होगी। जबकि आइडेंटिकल twins में ऐसा नहीं होता, इनका ब्लड ग्रुप भी अलग अलग होगा दोस्तों, दिखने में भी अलग होंगे, इनका व्यवहार भी अलग होगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आइडेंटिकल twins क्या होते हैं और नॉन आइडेंटिकल twins क्या होते हैं। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे आपके पास हमारी वीडियो का टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन पहुंच सके। मिलते हैं किसी और ऐसी ही रोचक वीडियो में। जय हिंद साथियों।